फ्रेंड्स, मौसम सर्दी का हो या गर्मी का, हर सीज़न में आइसक्रीम बनती है, लेकिन गर्मी के सीज़न पे ख़ास तौर पे इसको सभी खाते हैं, बच्चे तो बड़े चाव से खाते हैं। आज हमने क्रीमी क्रीमी बना रखा है, ये ठंडी ठंडी वेनिला आइसक्रीम है। आप इसको एक बार बनाओगे तो बाज़ार का स्वाद बिल्कुल भूल जाओगे। तो चलिए हम रेसिपी देख लेते हैं यहाँ पे। गैस पे हमने एक कढ़ाई रखी है, उस पर हमने एक ये बड़ी गिलास है, इससे हम दो गिलास दूध ऐड कर लेते हैं। तो ये देखिए 700 ग्राम हमने यहाँ पर दूध लिया है। थोड़ा दूध हम निकाल के साइड कर लेते हैं और इसको उबलने के लिए हम छोड़ देते हैं। तो जो बाकी का दूध हमने निकाला था, इस पर हमने एक चम्मच ये कस्टर्ड पाउडर है, वेनिला कस्टर्ड पाउडर, इसको मिक्स कर लेते हैं इसमें ताकि इसमें लम्स बिल्कुल ना रहें। तो हमने एक ही चम्मच लिया है, ज़्यादा नहीं लिया है। दूध हमारा अच्छे से उबल चुका है, ये कच्चा दूध था, तो फुल फैट क्रीम है ये। तो इसको हम अच्छे से उबाल लेते हैं, दो से तीन मिनट हमें इसे अच्छे से उबाल लेना है। तो इसको ज़्यादा गाढ़ा करने की हमें बिल्कुल ज़रूरत है नहीं। तो इस तरह से हम इसको अच्छे से उबाल लेते हैं ताकि इसका कच्चापन हमें ना लगे। तो इसका कच्चापन ही हमें दूर करना है, तो ज़्यादा इसको गाढ़ा करने की हमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो धीमी आंच में हम इसको उबाल लेते हैं। ये आधी कटोरी हमने यहाँ पर चीनी ली है, इसको भी अच्छे से इसमें मेल्ट होने देते हैं। तो एक मिनट तक हम इसे उबाल लेते हैं, ये देखिए, ताकि चीनी हमारी अच्छे से इसमें घुल जाए। तो ज़्यादा चीनी हम नहीं डाल रहे हैं इसमें, क्योंकि दूध प्योर है और प्योर दूध मीठा भी होता है। ये हमने इलायची पाउडर लिया है थोड़ा सा, तो अच्छा सा स्वाद आएगा। इसको भी हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेते हैं पूरे दूध में इस तरीके से। अभी जो हमने कस्टर्ड घोल के रखा था, तो एक हाथ से हमें डालना है, दूसरे हाथ से इसे चलाते रहना है ताकि इसमें लम्स बिल्कुल ना रहे। तो हमने एक ही चम्मच लिया है, लम्स बिल्कुल नहीं रहेंगे, तो ये पतला ही रहेगा वैसे भी। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, दूध पहले से थोड़ा और गाढ़ा हो चुका है हमारा। तो इसको अच्छे से चला लेते हैं, एक मिनट तक इसको भी हम पका लेंगे। तो अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं। तो ये देखिए, इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं और फ्रिज में रख देते हैं एक बाउल में, ताकि अच्छे से ठंडा हो जाए। अभी हमने यहाँ पर ये एक कटोरी हमने व्हिप क्रीम ली है, तो इसको हम अच्छे से व्हिप कर लेते हैं। तो ये देखिए, एक कटोरी ली है हमने, इसीलिए हमने दूध को ज़्यादा गाढ़ा नहीं किया था। तो हम इसको फेंट लेते हैं। पाँच से छः मिनट लगेगा हमें इसे व्हिप करने में। तो आप इसको हाथ से भी कर सकते हो, लेकिन हाथ से तो होता नहीं है, इसीलिए हमें ये व्हिप मशीन चाहिए है। तो ये देखिए, तो अच्छे से हमने इसको व्हिप कर लिया है।
आगे पीछे मशीन को हम चलाते रहेंगे इस तरीके से, देखिए। तो इसमें डिज़ाइन बनना शुरू हो चुका है, तैयार हो चुका है। ये बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो चुका है, जो हमने दूध रखा था फ्रिज में। थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल देते हैं और इसको फिर से चला लेते हैं, इस तरह से बीट कर लेते हैं इसको, ये देखिए। तो मशीन से हमें इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें। तो ये देखिए, तैयार हो चुका है। तो हम एक, यहाँ पर हमने एक बच्चों का टिफ़िन बॉक्स लिया है, इस पर रख लेते हैं इसको। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं इस तरह से, ये देखिए। तो एक करची से अभी हम इसमें ये हमने पिस्ता और बादाम लिया है, इसको ऐड कर देते हैं, खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं तो इसीलिए फिर से हम इसके ऊपर से एक कोटिंग और कर लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए तो एक बड़ा सा टिफ़िन बॉक्स बॉक्स है ये प्लास्टिक का, इसको लिया है हमने और इसको अच्छे से हम भर लेते हैं और थोड़े से हम इसमें ड्राई फ्रूट और डाल देते हैं। तो इस तरह से हमने इसमें डाल दिया है। तो अभी हम थोड़ा और ऐड कर देते हैं इसमें और एक पन्नी लेते हैं और इसके ऊपर से ढक्कन लगाकर इसको बंद कर लेते हैं इस तरह से, चारों तरफ़ से इसको बंद करके फ्रिज में रख देते हैं सात से आठ घंटे के लिए। थोड़ा सा हमने इसको अलग रखा था, इसमें हमने ये कलर मिला रखा है पिंक कलर, तो इसको हम मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा सा हमने वाइट कलर का और रखा है साइड में, तो इस तरह से इसको हम मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए थोड़ा सा हमने साइड कर दिया था, तो एक हम बॉक्स और लेते हैं, नीचे से पहले वाइट कोटिंग करेंगे और फिर इसमें ये पिंक कलर डाल देते हैं इस तरीके से। तो इसको इक्वल कर लेते हैं हम। तो दो सेट में बना रहे हैं हम इसको, बहुत ही क्रीमी क्रीमी बन के तैयार होगी। तो एक कोटिंग और कर लेते हैं और थोड़े से हम इसमें ड्राई फ्रूट डाल देते हैं, ये देखिए, और एक कोटिंग हम पिंक कलर का और कर देते हैं ऊपर से। तो इस तरह से डाल लेते हैं इसको और स्पैचुला से अच्छे से इसको इक्वल कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये देखिए, तो अब एक टूथपिक लेते हैं और इस तरह से हमें इसमें लाइन कर देनी है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए इस तरीके से। ये देखिए, तो ऊपर नीचे साइड से हमें अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है और इसको भी हम बंद कर लेते हैं, एक पन्नी लगा देंगे और इसको फ्रिज में रख देते हैं छः से सात घंटे के लिए। देखिए छः से सात घंटे हो चुके हैं। तो ये देखिए, तो आइसक्रीम हमारे बन के तैयार हो चुकी है। हमें इसमें आइस बिल्कुल नहीं जमानी है, तो इसको क्रीम ही रहना है क्योंकि क्रीमी क्रीमी आइसक्रीम है। देखिए कितनी ईजिली निकल के तैयार हो जा रही है। तो इसको हम ये देखिए, इसको निकाल के तैयार कर लेते हैं, आपको दिखाते हैं। ये देखिए कितनी क्रीमी हमारी आइसक्रीम बन के तैयार हो चुकी है। अब ये दूसरा कलर है, इसको भी खोल लेते हैं, इसका ढक्कन भी। ये देखिए इसमें भी आइस बिल्कुल नहीं जमी है और इसको भी निकाल के हम दिखाते हैं आपको। तो ये कितनी ईजिली निकल के तैयार हो जाएगी। देखिए तो ये दो कलर के हमने बना के तैयार की थी। ये देखिए कितनी ईजिली निकल के तैयार हो रही है ये। तो इसी तरह की आइसक्रीम हमको चाहिए थी। ये देखिए तो आइसक्रीम तो वही होती है तो जल्दी मेल्ट हो जाए, तो ये आइसक्रीम वही है। ये देखिए तो आइसक्रीम बनके हमारी तैयार हो चुकी है वेनिला आइसक्रीम। I hope आपको ये रेसिपी पसंद आई है। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, बगल में बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो कितनी अच्छी हमारी आइसक्रीम बनके तैयार हुई है। तो ये मेल्ट होना शुरू हो चुकी है देखिए, क्योंकि आइसक्रीम जो प्योर होती है वो जल्दी मेल्ट हो जाती है। तो एक क्रीमी क्रीमी आइसक्रीम आप ज़रूर बनाइए। तो थोड़े सामान में बनके तैयार हुई है। ये देखिए, तो अपने बच्चों को खिलाइए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।